बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारी लेक्चर सीरीज़ का आज ये चौथा लेक्चर है और आज हम बात करेंगे Evening Star Pattern पे और Harami Pattern पे। हरामी बेसिकली एक जापानीज़ वर्ड है जिसका मतलब होता है प्रेग्नेंट। ये पंजाबी का वर्ड ना हरामी समझ लीजिएगा, बल्कि ये जापानीज़ वर्ड है जिसमें एक मदर और एक बेबी का कॉन्सेप्ट दिया गया है और जिसको Harami Pattern कहते हैं। वीडियो को पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज हमारा Candlestick का आखिरी लेक्चर है, इसके बाद हम लोग बात करेंगे अपने इंडिकेटर्स पर। कुछ इंडिकेटर ऑलरेडी हमारे मौजूद हैं यूट्यूब पे। आप अगर हमारे चैनल की प्लेलिस्ट इंडिकेटर में जाएंगे तो आपको वहाँ पे वो मिल जाएंगे। उम्मीद है कि ये लेक्चर आपके लिए बड़े मददगार साबित होंगे और आप इनसे इंशाल्लाह लाजमी कुछ ना कुछ सीखेंगे और सीख के अपनी Trading को मजबूत करेंगे। इवनिंग स्टार को हम आम तौर पर बियरिश भी कंसीडर करते हैं, बियरिश रिवर्सल पैटर्न। जिस तरह मॉर्निंग स्टार जो सा होता है वो बुलिश रिवर्सल पैटर्न होता है, इसी तरह जो Evening Star Pattern होता है उसको हम बियरिश रिवर्सल पैटर्न भी कहते हैं। ये पैटर्न भी तीन जो सी Candlestick हैं उनके ऊपर कंसिस्ट करता है, जिसमें जो पहली कैंडल है वो बुलिश बनती है और उसके बाद सेकंड कैंडल जो स्मॉल Candlestick बनती है और वो बुलिश भी हो सकती है और बियरिश भी हो सकती है और डोजी भी हो सकती है या फिर कोई अदर Candlestick भी हो सकती है। लेकिन उसके फ़ौरन बाद जो उनसे एक बहुत बड़ी लार्ज बियरिश कैंडल बनती है तो उसको हम इवनिंग स्टार या इवनिंग शूटिंग स्टार पैटर्न भी बोलते हैं। ठीक है, अगर हम इसकी एक मिसाल देखें, मिसाल पे अगर हम गौर करें इसकी, तो इवनिंग स्टार में सबसे पहले ये बुलिश कैंडल बनी, उसके बाद एक स्मॉल कैंडल बन गई बियरिश, और उसके बाद फिर एक बियरिश कैंडल बन गई। तो ये जो पूरे का पूरा पैटर्न है इसने मार्केट का पूरे का पूरा सेंटीमेंट चेंज कर दिया। मार्केट जो सी वो अपर साइड पे जा रही थी, लेकिन इसके बाद मार्केट ने रिवर्सल पैटर्न ले लिया। तो जब इस तरह का कुछ आपको बना हुआ नज़र आए, ये पैटर्न बना हुआ नज़र आए, तो वहाँ पे इंतहाई मोहतात हो जाइएगा अगर आपकी कोई चीज़ बाइंग में पड़ी हुई है। ठीक है, तो इवनिंग स्टार जो Candlestick पैटर्न है उसमें एक पहली कैंडल बुलिश कैंडल होती है, उसके बाद दरमियानी कैंडल एक स्मॉल कैंडल होती है, उसके बाद फिर एक बियरिश कैंडल होती है जो नीचे को ले आती है मार्केट में।
इसकी अगर हम मिसाल देखें, कोई किसी भी मिसाल पे अगर हम गौर करें, ये वाला पैटर्न Evening Star Pattern ये बना हुआ, इसमें मार्केट आपकी जो सी वो अप साइड पे जा रही है मुसलसल, लेकिन आपकी पहली कैंडल जो सी है वो ग्रीन बन गई, उसके बाद अगली कैंडल जो सी है वो बियरिश बन गई, डोजी टाइप तकरीबन बन गई, और उसके बाद नेक्स्ट जो कैंडल बनी वो एक लॉन्ग बियरिश कैंडल बन गई, जिसके बाद मार्केट का पैटर्न चेंज हो गया और मार्केट नीचे की तरफ आनी शुरू हो गई। जब इस तरह का कोई चीज़ बन रही हो तीन कैंडल्स के ऊपर, तो उसको हम Evening Star Pattern बोलते हैं। अब हम जो पैटर्न पढ़ेंगे उसको कहते हैं Harami Pattern inside bar. Harami word basically Japanese word है, ये जो आप इंग्लिश का उर्दू का ना समझिएगा, ना इसको पंजाबी का समझिएगा। The Harami Pattern को उसको प्रेग्नेंट भी कहते हैं। हरामी का मतलब बेसिकली प्रेग्नेंट होता है जापानी ज़ुबान में, और इसको रिवर्सल पैटर्न कहते हैं। ठीक है, ये आमतौर पर दो जो सी कैंडल है उनके ऊपर मुश्तमिल होता है। फर्स्ट कैंडल एक लार्ज कैंडल होती है जिसको मदर कैंडल कहते हैं, और उसके बाद दूसरी जो कैंडल है वो स्मॉलर कैंडल होती है जिसको हम बेबी कैंडल कहते हैं, एक छोटी सी कैंडल होती है। Harami Pattern जो सी होती है वो उस वक्त वैलिड होती है जब एक जो सी फर्स्ट है, second candle should be close outside the previous one. ये बात लाजमी ध्यान में रखिएगा कि जो दूसरी कैंडल बन रही होती है वो प्रीवियस वन से बाहर बन, बिल्कुल क्लोज बन रही हो। इसको प्रेग्नेंट पैटर्न भी बोलते हैं, उसमें जापानीज वर्ड में, या Harami Pattern बोलते हैं। होता कैसे है, ये आमतौर पर बियरिश रिवर्सल साइन देता है और रिवर्सल की तरफ ले जाता है। अब ये Harami Pattern bullish inside bar, इसकी मिसाल आपके सामने है। इसमें ये पहली जो कैंडल है एक लॉन्ग कैंडल है, बियरिश कैंडल, इसको हम कहते हैं मदर कैंडल, और इसके साथ बिल्कुल एक छोटी सी बेबी कैंडल बनती है जिसको स्मॉलर कैंडल भी कहते हैं। अब यूँ लग रहा है बिल्कुल, अगर आप गौर करें, अगर आप आम जिंदगी जैसे हम लोग चलते हैं उस पर गौर करें तो यूँ बिल्कुल लग रहा होता है कि जैसे एक माँ है, उसने एक बच्चे का हाथ पकड़ा और उसके साथ चल रहा है बच्चा। ऐसे ही है कि एक माँ है, माँ ने अपने साथ बच्चे को पकड़ा हुआ है और बच्चे ने उसके साथ साथ चल रहा है। इसमें ये जो सी होती है ना कैंडल, ये तकरीबन ऑलमोस्ट इनके फुट सेम होते हैं, और उसके बाद आ, मदर का कद जो सा वो लंबा होता है बेबी की निस्बत। चूँकि ये पहला जो सा है कि आपकी मदर बन रही, यहाँ पे जो मदर कैंडल बन रही है वो बियरिश बन रही है, लेकिन इसके बाद जो स्मॉलर कैंडल बन रही है, बेबी कैंडल बन रही है, वो बुलिश बन रही है। तो यहाँ पे जो पैटर्न चेंज होगा वो बुलिश इनसाइड बार या Harami Pattern कहलाएगा।
और इसके बाद हम चल रहे हैं जी Harami Pattern bearish इनसाइड। इसमें एक बहुत बड़ी मदर कैंडल जोन सी है वो आपकी बन रही होती है ग्रीन कलर की, और बेबी कैंडल जोन सी एक छोटी सी उसके साथ बन रही होती है। यूँ लगता है कि जैसे मदर ने बच्चे को गोद में उठाया हुआ है। वो पैटर्न जो सा ये शो कर रहा होता है, मदर चल रही है साथ, बेबी साथ है उसके। लेकिन जब यहाँ पे बन रहा होता है ये पैटर्न तो एक बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बनती है और उसके साथ साथ एक छोटी सी स्मॉलर बॉडी बन जाती है। स्मॉलर बॉडी बनती है, इसको ऊपर नीचे विक बहुत कम होती हैं, होती हैं या ना होने के बराबर होती हैं। यूँ लग रहा होता है जैसे मदर ने बेबी को उठाया हुआ अपनी गोद में, तो उसको हम कहते हैं बियरिश इनसाइड बार या Harami Pattern. यहाँ पे जो ट्रेंड आपका शो होता है उसमें बियरिश साइड शो हो रही होती है कि अब मार्केट जो से वो बियरिश जा रही है। अगर हम इसकी तारीफ पे गौर करें, इसकी तारीफ का भी एक नज़र पड़े। As you see the smaller body is totally covered the previous mother candle. Uh, don't bother yourself with the color. The most important is that the smaller body close inside of the first bigger candle. The Harami candle tells us the market is uh, an indecision period. ये मेरे पास दो मिसालें इसकी, इसमें दो मिसालें जब बनी तो क्या क्या बना, अब ये दोनों मिसालों पे हम गौर करते हैं। मार्केट जोन सी वो नीचे आ रही थी मुसलसल, और यहाँ पे देखिए एक बहुत बड़ी कैंडल बनी और इसके बाद एक छोटी सी कैंडल बन गई बीबी कैंडल, और उसके बाद मार्केट ने अपना ट्रेंड चेंज कर लिया और मार्केट बुलिश की तरफ चली गई। अगर सेकंड साइड पे देखें तो एक बहुत बड़ी कैंडल बनी और उसके साथ एक बेबी कैंडल बनी, जिसके बाद मार्केट जो सी वो नीचे की तरफ आनी शुरू हो गई। ठीक है, तो ये दो कैंडल जब कैंडल्स का आपस में पैटर्न बनता है तो उसके बाद हमें देखना पड़ता है कि मार्केट अब अपना ट्रेंड चेंज करने वाली है, चाहे वो उस ट्रेंड को अपर साइड पे लेके जाए या डाउनर साइड पे लेके जाए, लेकिन उसको ट्रेंड चेंज करेगी। बुलिश हरामी में अपर साइड पे जाएगी, बियरिश हरामी में डाउन साइड पे जाएगी। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको बहुत खैर व बरकत अता फरमाए, अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में और इज़्ज़त में इजाफ़ा फरमाए। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। आपका अपना होस्ट मोहम्मद अब्बास जट।